आज एक कच्चे आलू से झटपट से इंस्टेंट डोसा बनाकर तैयार करेंगे। समर वेकेशन है, इस समय बच्चे घर पर ही हैं तो बच्चों को बार बार भूख लगती है तो ऐसे में आप ये फटाफट से झटपट से ये डोसा बनाकर बच्चों को खिला सकते हो। बच्चे भी खुश हो जाएँगे और आपको ज़्यादा मेहनत भी नहीं करनी पड़ेगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस रेसिपी को। तो इसे बनाने के लिए मैंने ये एक कच्चा आलू लिया था, इसे मैंने पीसेस में कट कर लिए हैं और अच्छे से इसे धो लिया है मैंने। अभी हम क्या करेंगे, मिक्सी का एक ग्राइंडर जार लेंगे और इसमें इन आलूओं को हमें डाल देना है। तो देखिए मैंने एक आलू ही लिया है, इसे डाल देंगे और इसे हमें बिल्कुल बारीक करके पीस लेना है। तो ये देखिए हमने अच्छे से इसे पीस लिया है। तो अभी हम क्या करेंगे, इसमें थोड़े टुकड़े भी रह गए होंगे आलू की, तो अभी परेशान नहीं होइएगा। तो अभी मैं इसमें हाफ कप सूजी डाल रही हूँ। तो सूजी डालने से हमारे डोसे की बाइंडिंग आएगी और ये एक चौथाई कप बेसन है, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। तो अब हम क्या करेंगे, इसे फिर से हम थोड़ा सा पानी डालेंगे और एक बार फिर से हम मिक्सी को चलाएँगे। तो ये बहुत ही अच्छे से बारीक पेस्ट बनकर तैयार हो जाएगा। तो आप देख रहे हैं ना, ये बहुत ही अच्छा सा हमारा एकदम बारीक फाइन पेस्ट बनकर तैयार हो गया है। तो इसे हम बाउल में निकाल लेंगे और इधर हमारे जो ग्राइंडर जार में ये पेस्ट अभी लगा हुआ है, तो इसमें मैंने ये आधे गिलास से थोड़ा कम ही पानी डालकर इसे क्लीन करके मैंने इसी बाउल में डाल दिया है। तो अब हम क्या करेंगे, इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और ये देखिए इस तरीके से इसे चला देंगे। अभी ये काफ़ी थिक है, लेकिन अभी हमें करना क्या है, क्योंकि जो सूजी होती है उसे फूलने में टाइम लगता है, तो अभी इसे हम ढककर रख देंगे। 10 मिनट के लिए ढककर रख देंगे। 10 मिनट में सूजी अच्छे से फूल जाएगी। और ये देखिए 10 मिनट के बाद जो सूजी है वो बहुत ही अच्छे से फूल चुकी है। तो अभी हम क्या करेंगे, इसमें हमें कुछ पानी ऐड करना है, क्योंकि ये हमें एकदम लिक्विड ही करना है। तो उसके पहले इसमें कुछ इंग्रेडिएंट डाल देते हैं। तो ये मेरे पास है थोड़ी सी चॉप की हुई हरी धनिया की पत्तियाँ, तो इसे हम इसमें डाल देंगे। साथ में मैं इसमें डाल रही हूँ चिली फ्लेक्स या कुटी हुई लाल मिर्च, एक चौथाई टीस्पून डालेंगे। थोड़ा सा नमक डालेंगे। मिर्ची ज़्यादा नहीं ऐड करनी है क्योंकि बच्चों के लिए बना रहे हैं। अगर ज़्यादा पसंद करते हो तो फिर आप ऐड कर सकते हो। तो अब देखिए इसको हमने अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि ये अच्छे से मिल जाए। जो धनिया वगैरह डाली है इसमें और ज़्यादा कोई मसाले हमें इसमें ऐड नहीं करने हैं। तो ये देखिए हमारा मिक्सचर तैयार है। अब इसमें मैं डाल रही हूँ ये आधा ग्लास और पानी, इसे डालकर अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो ये मैंने टोटल एक ग्लास पानी इसमें डाल दिया है और ये एकदम पतला सा हमारा बैटर बनकर तैयार है। तो आप देख रहे हैं इसको मैं इस तरीके से गिरा रही हूँ, बिल्कुल पतला बैटर है, इसी तरीके से बनाना है। अब गैस पर हमने चढ़ा लिया है ये नॉन स्टिक पैन और इसे हमें ऑयल से ग्रीस कर लेना है। तो देखिए इस तरीके से हम ऑयल से इसे ग्रीस कर लेंगे और इसके बाद हमें ये टिश्यू पेपर या एक कपड़े से आप इस तेल को पोंछ लीजिए, इसमें तेल नहीं रहना चाहिए। इस तरीके से हम इसे पोंछ लेंगे। इसके बाद इस बैटर को हमें इसमें इस तरीके से फैलाना है। ये देखिए ऊपर से हम ऐसे डालेंगे तो ये पूरे में अच्छे से फैल जाएगा। बिल्कुल लगातार हमें उस तरीके से नहीं डालना है, ऐसे ही डालना है और पूरे तवे में इस तरीके से डालते हुए हम फैला देंगे।
तो ये देखिए इस तरीके से इसे मैंने फैला दिया है, ये बढ़िया से फैल चुका है। पूरे तवे में इसे हमने अच्छे से फैलाया है और अब नीचे से हमें अभी टच नहीं करना, जब ये नीचे से थोड़ा कलर चेंज होने लगेगा, अच्छे से ये पक जाएगा, तब इसे हम टर्न करेंगे। तो ऊपर से मैं कुछ ड्रॉप्स इसमें ऑयल की डाल दे रही हूँ ताकि अच्छे से ये नीचे से पक जाए। तो अब देखिए इसमें नीचे से जो है ना कलर आने लगा है और साइड से ये पैन को थोड़ा-थोड़ा छोड़ने भी लगा है। जब इस स्टेज में आ जाए तभी आप इसे पलटिएगा, वरना आपका डोसा जो है ना तो वो फट जाएगा। तो अब साइड से देखिए एक हम स्पून इस तरीके से स्पैचुला डालेंगे और इस तरीके से साइड से हल्के-हल्के इसे हम रिमूव कर लेंगे। और ये देखिए बहुत ही अच्छे से ये निकल रहा है, कुछ भी मेहनत नहीं करनी पड़ रही, बहुत ही आराम से ये निकल जाएगा। और बस इस तरीके से करते हुए इसे धीरे से आप टर्न करके निकाल लें। और नीचे से आप देख रहे हैं बहुत ही अच्छा इसमें कलर आया है। तो ये देखिए बहुत ही बढ़िया हमारा ये डोसा बनकर के तैयार है। धीमी आंच में ही इसे सेकिएगा, इससे ये अंदर तक अच्छे से सिक जाएगा। अब दूसरे साइड से इसे पलटिएगा नहीं, बस इसी तरीके से ये ऊपर तक अच्छे से सिक जाएगा। और बस धीरे-धीरे करके इसे बहुत ही आराम से आप पलट दीजिए, बहुत ही बढ़िया से ये डोसा निकल करके आ जाता है। और ये हमारा आलू का इंस्टेंट डोसा बन करके तैयार है। तो आप देख रहे हैं ना, है ना आसान, बिना कोई खास खर्च किए और बहुत ज़्यादा इंग्रेडिएंट भी इसमें नहीं लगते हैं। जो इंग्रेडिएंट हमारे घर में है उसी से हम ये डोसा बनाकर तैयार कर लेते हैं। बच्चों को ये बहुत ही पसंद आता है, बिल्कुल फटाफट से आप ये बना सकते हो और तुरंत ही बच्चे इसे चट कर जाएंगे। तो चलिए इसे हम प्लेट में निकाल लेते हैं और इसके बाद हम दूसरा डोसा भी इसी तरीके से बनाकर तैयार करेंगे। तो एक बार मैं आपको और दिखाऊंगी बनाकर, ताकि आप इसे आसानी से बना सकें। तो अब दोबारा में हमें तवे पे कोई तेल वगैरह नहीं लगाना है, उसी तरीके से हम इसे इस तरीके से फैला देंगे। पूरे तवे में थोड़ा-थोड़ा बैटर डालते जाएंगे और इसे हम फैलाते जाएंगे। तो ये देखिए इस तरीके से जब मैं डाल रही हूँ तो धीरे-धीरे पूरे तवे में अच्छे से ये फैल जाएगा और जहाँ रह जाए वहाँ आप थोड़ा-थोड़ा सा करके इस तरीके से आप डाल दीजिए, तो पूरे तवे में बढ़िया से ये बैटर फैल जाएगा। और बस अब इसे नीचे से हमें अच्छे से पकने देना है। बस इस बात का ही ख्याल रखना है आपको, नीचे से जब ये अच्छे से पक जाए, ऊपर तक आपको कलर दिखने लगे, तभी आप इसे टर्न करिएगा। थोड़ा सा ऑयल मैं ऊपर से डाल दे रही हूँ और ये देखिए इस तरीके से धीरे-धीरे कुछ ही देर में ये आराम से पक जाएगा। धीमी आंच में ही इसे पकाइएगा, आंच को तेज़ मत करिएगा। और ये देखिए बहुत ही अच्छा कलर आ जाता है कुछ ही देर में और ये बहुत ही अच्छे से क्रिस्पी भी हो जाता है। तो बस अब इसे हम इस तरीके से उठाते हुए अच्छे से टर्न कर देंगे। टर्न का मतलब बस बीच से इसे हम फोल्ड करके निकाल लेंगे, दूसरे साइड से पलट कर हमें इसे नहीं सेकना है। और ये देखिए हमारा बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही टेस्टी आलू से ये डोसा बनकर तैयार है। तो चलिए इसे भी हम प्लेट में निकाल लेते हैं।
और ये डोसा आप चाहें तो नारियल की चटनी के साथ में सर्व कर सकते हैं। तो मैं आज नारियल की चटनी नहीं बना रही हूँ क्योंकि मेरे चैनल में पहले से ही वीडियोज़ अपलोड है चटनी की, आप जाकर ज़रूर चेक करिएगा। और मैं इसे आज केचप के साथ में सर्व कर रही हूँ क्योंकि इंस्टेंट डोसा बनाया है मैंने, बच्चों को भूख लगी है तो मैं इसे ऐसे ही सॉस के साथ में बच्चों को देने वाली हूँ। आप जैसे भी चाहें उस तरीके से बच्चों को खिला सकते हैं, पसंद आएगा। सुबह के breakfast में भी आप इस नाश्ते को बना सकते हैं तो बड़े भी इसे बहुत ही चाव से खाते हैं। सभी को पसंद आता है और झटपट से बनता है बिना कोई ख़ास सामग्री के। ज़्यादा इंग्रेडिएंट इसमें लगता ही नहीं है, बहुत ही कम सामग्री में ये डोसा बनकर तैयार हो जाता है। और फ्रेंड्स, अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आ रहे हों तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे ज़रूर बताया करें और मेरे वीडियो को लाइक और कमेंट करना बिल्कुल मत भूला करें, क्योंकि आपके कमेंट ही तो हैं जो हमें मोटिवेट करते हैं फिर से वीडियोस बनाने के लिए, आपके लिए नई नई रेसिपीज़ लाने के लिए। और फ्रेंड्स, मुझे फॉलो करने के लिए आप फेसबुक और इंस्टाग्राम में भी जा सकते हैं और मेरा जो चैनल का लिंक है फेसबुक और इंस्टाग्राम का, वो मेरे यूट्यूब चैनल के अबाउट सेक्शन में दिया हुआ है, तो वहाँ जाकर आप मुझे चेक करें और मुझे फॉलो ज़रूर करें। क्योंकि फ्रेंड्स, आपका सपोर्ट और आपका एक लाइक और कमेंट हमारे लिए बहुत ही मायने रखता है, हमारे लिए आपका कमेंट और लाइक बहुत ही खास होता है। तो मिलती हूँ फिर से एक नई रेसिपी के साथ में, तब तक के लिए देखते रहिए Mala's Cooking Tadka को और इसी तरीके से अपना प्यार और स्नेह बनाए रखिए।